हेलो एवरीबं स्वामे एडुकेशन यूटीव चैनल पर मैं सुनना मैं आप सभी का स्वाकत करती हूँ चलिए स्टुडेंट आज हम लोग जो है 6-8 के सिलेवस को जानेंगे और आज सबसे बड़ी पिसे इस बात है कि आज का जो है लेटेस्ट अपडेट भी हम लोग जान ले कि आज का लेटेस्ट अपडेट है क्या ठीक है तो सबसे पहरी बात आप सभी जानते हैं कि अभी हाल फिलाल ही विपेसी ने 1-2-5 का 9-10 का और 11-12 का एक्जाम ले दिया ठीक है यानि कि प्रैमरी और जो हाई स्कूल की है और 10-2 की ये एक्जामिनेशन हो चुकी है और अब जो लेटेस्ट अपडेट क्या है 6-8 की एक्जामिनेशन होने वाली है तो विपेसी के द्वारा विहार सिख्षक परिच्छा के दूसरे चरण में एक लाग से भी अधिक पदों पर क्या होगी वैकेंसी आने वाली है इस पे जो है बहुत सारे अभियतियों का जो है नियुक्ती होने वाला है और ये नियुक्ती जो है आपका दिसंबर से जनवरी माह में दे दिया जाएगा तो इसमें 6-8 तक के लगबख 52,000 वैकेंसी जो आएगी वो किसकी आएगी 6-8 की आएगी जिसमें ऐसे आवे तक शमली तो हो सकते है जो की 6-8 की सिख्षक भरती परिच्छा में सामिर हो सकते हैं अब बात आती है की 6-8 के सिख्षक बनने के लिए हम कौन से स्लेबस को फॉलो करें क्या पड़ें क्योंकि टाइम बहुत कम है क्योंकि यहां एक्जामनेशन की जब बात चल रही है ये एक्जामनेशन भी अगले महीने यानि की अक्टूबर में ले लिया जाएगा ठीक है तो बहुत कम समय को ध्यान में रखते हुए हम लोग जो है वैसे स्लेबस को फोकस करेंगे जिससे की हमारी तैयारी पूर्ण रुपेन हो सके और हमें लख्च की प्राक्ति मिल सके तो चलिए बच्चे सबसे पहले हम लोग जानते हैं और यहां हम यह जानेंगे की जो बच्चे 6 to 8 के जुनियर टीजर वनना चाते हैं और जिन बच्चों ने असना तक किया है T.E.T. Pass किया है और खास करके T.E.T. में Paper 2 पास किया है और साथ ही Beard है तो ऐसे बच्चे या T.E.T. Beard है या C.E.T. है तो ऐसे बच्चे जो है क्या द़ सकते हैं 6-28 के Teacher बन सकते हैं तो बहुत ही ये golden opportunity है आप सभी के लिए तो यहां बच्चे सबसे पहली बात है कि हम जानगे कि बिहार विपेसिक टीचर बनने के लिए जो है हमें कौन से परक्रियाओं से गुजरना होगा ठीक है तो ऐसी चरणों में हम जब दूसरे जो चरण के जो सिक्षगत परिच्छाएं होंगे तो उसमें हम जो है यह नोटिंफिकेशन जो है अगले मज़ना निकल जाएगा और उसे परिच्छा में जो है और मेली जो है दिसम्बर में इसका क्या होगा रिजल्ट भी गोसित हो जाएगा तो सिक्षग विवार की जो योजना है उस योजना को समधिये उसमें सीधा है कि वर्तमा सिक्षग भरती के परिणाम जारी होते ही अक्टूबर के प्रथम सक्ता में यानि फर्ष्ट विक अब अक्टूबर में विपेस्टी को वेगैंसी की जानकारी भेज़ दी जाएगी और 15 अक्टूबर तक आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी तो इसलिए बच्चे जो है हमें सिक्षक चैन प्रक्रिया मुख्य रूप से जो है तीन चर्णों में होगी जिसमें की रिटन इक्जाम रहेगा टॉक्मेंड वैरिफिकेशन रहेगा और विपेशी सिक्षा भरती परिच्छा में किसी परकार का इंटर्व्यू नहीं लिया जाएगा इसके लिए आप क्या रहिए निस्चित रहिए ठीकर चलिए आगे बढ़ते हैं कि अब यहां पर देखेंगे कि आप सभी के मन में होगा कि बीपेशी जुनियार परिच्छा जो रहा है यानि कि 6-8 की जो परिच्छा हो रही है तो वह इतने अंकों का होगा तो इतना आपको समझना होगा कि 6-8 की जो यानि दूसरे शिक्षा कभरती चरण की जो चुन होगा एक पर वन भासा की यहीं अंग्रेजी और हिंदी की जाम नेशन होगी और पर टू जो है वह सामानी अध्यन का होगा यानि जैनरल स्टडीज का होगा तो इस तरह से आपको क्या करना है तैयारी कर लेना है तो यह एजाम जो है वह तो इसके द्वारा होगी तो बिहार पॉब्लिक सर्विस के द्वारा होगी और आप इस वेबसाइट पर अगर देखा जाए तो www.bpacbehindic.in पर भी आप सर्च कर सकते हैं और एक्जाबनेशन का टाइब होगा वो टीचर रिपूडमेंट एक्जाबनेशन यानि की नंबर नहीं आया है जिस दिन वेकेंसी आएगी उस दिन आपको पता चल जाएगा वोश्ट क्या होगा तो जुनियर सिक्षक के लिए और इसका जो टो एक्जामेनेशन का मोड गया रहेगा तो ओमार सीट बेश्ड होगा यानि की आपकी OF LINE एक्जामेशन होगी तुछके सेलक्सन का जो प्रॉससेस रहेगा वो रिटेन एक्जाम होगा और यहां पर जो एक्जाम होने की जो समभावना है वो समझें नवंबर अक्टूबर लास्ट यार नवंबर जो है फस्ट में आपका एक्जामनेशन हो जाएगा तो चलिए यह सारी बाद देख लिए अब टाइक और कोश्चन की बात की जाए बचे तो एक्जाम का टैर्ड में टाइक और कोश्चन का बहुत ही माइने होता है तो इसमें जो कोश्चन है वो होगा जैसा आपने ।